Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 11। Which of the following numbers are squares of even numbers. इसमें बताना है कि कौन से ये नंबर्स जो हैं स्क्वायर हैं एक even नंबर के, मतलब कि ये सारे नंबर जो हैं square numbers दिए हुए हैं, किसी ना किसी नंबर के जो हैं ये क्या हैं, square numbers हैं। तो हमें ये पता करना है कि कौन से इसमें नंबर्स हैं जो even नंबर के squares होंगे। जैसे कि 121 ये जो है 11 का स्क्वायर है, ठीक है। तो 11 क्या है, ऑड नंबर है ना। तो आपको फाइंड करना है कि इसमें से कौन से नंबर्स हैं जो एक even नंबर के squares हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे कैसे, कैसे पता करेंगे। केवल हम नंबर्स को देख करके पता कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल कर सकते हैं पता। हमें बस देखना होगा उसके unit's place पर। जैसे कि आप देखिए 121 का unit's place क्या है, 1 है, ऑड नंबर है ना। तो ये जो 121 है यह एक ऑड नंबर का स्क्वायर है। यहाँ पर क्या है, 5 है। 5 क्या है नंबर है, ऑड है, ऑड नंबर है। केवल आपको देखना है unit's place को, ठीक है। तो 5 क्या है, ऑड नंबर है, तो 225 किसका स्क्वायर है, एक ऑड नंबर का, और वो क्या है, 15 है, आप जानते हैं इसको। 256 में देखिए 6 क्या है, even नंबर है, इसका मतलब कि 256 जो है एक even नंबर का स्क्वायर है। 324 क्या है, देखिए 4 क्या है, यहाँ पर even नंबर है, तो ये क्या है, ये भी एक even नंबर का स्क्वायर है। मतलब ये 324 जो है वो 18 का स्क्वायर होता है, और ये क्या है, 256 16 का स्क्वायर होता है। और ये 1296 ये भी एक even नंबर का स्क्वायर है, क्योंकि इसका unit's place क्या है, 6 है। 6 क्या है, even नंबर। यहाँ पर देखिए 1 क्या है, ऑड नंबर, तो ये किसी ऑड नंबर का स्क्वायर है। और यहाँ पर देखिए ये even नंबर है, तो ये नंबर जो है किसी even, even, sorry, even number का स्क्वायर है। यहाँ पे ऑड हो गया तो ये ऑड नंबर का स्क्वायर है, इवन हो गया तो even नंबर का स्क्वायर है। ये कहने का मतलब है कि आप यहीं से पता कर सकते हैं केवल देख करके कि इसमें कौन सा ऑड होगा कौन सा इवन होगा, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि क्लियरली 256, 324, one hundred twenty, one thousand two hundred ninety six, five thousand four hundred seventy six and, and three thousand seven hundred, sorry, thirty seven thousand three, uh, sorry, th-, three lakh seventy three thousand seven hundred fifty eight are squares of, are squares of an even number. क्यों है? Because आप लिख सकते हैं कि रीजन दे सकते हैं यहाँ पर, because, uh, these numbers, numbers ends with, ends with an even number, that's why, ठीक है। तो यही रीजन है, तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, हम इसको देख करके बस बता सकते हैं कि ये क्या है, even numbers के squares हैं। तो इस क्वेश्चन बस इतना ही है, बस आपको यही लिखना है। Thank you so much for watching, bye.